असलाम वेकुम क्लास 2 I hope you all will be fine क्लास 2 let's open your book of countdown Students आज हम करेंगे page नमर 86 division verse problems write the divisions and find the answer in each case हमने लिखना है और उसको भी divide करना है और आंसर तलाश करना है हर केस में first question क्या है 30 trees are planted in rows of six 30 trees हैं उनको हमने प्लांट करना है हर रो में हमने six लगाने हैं एक रो में six अगर प्लांट लगाएंगे तब हमने क्या करना है how many rows of trees are planted हमने देखना है कि कितनी rows बनेंगे उन प्लांट की जो पोदे है जो द्रख्तों के पोदे है एक रो में कितनी लगेगे six और total कितनी है 30 हम क्या करेंगे 30 को अंदर लिखेंगे six को हम बाहि लिखेंगे फिर हम six का table पढ़ेंगे यह वहां तक जहां तक 30 आ जाए six one is six, six two's are 12, six three's are 18, six four's are 24, six five's are 30 तो हमने table कहां तक पढ़ा तो हमारा answer आया 30 five तक हमारा actually answer क्या है five हम यहां पर क्या write करेंगे five five rows होंगी हमारे पास तो हर row में हम six plant लगाएंगे तो क्या होगा हमारे 30 plant मुकमल हो जाएंगे five rows में next question हम देखते हैं बी question है 60 pencils are put into pockets of 10 10 हमने pencil जो है वो pocket एक pocket में रखनी है total pencils कितनी है 60 हर pocket में हमने 10 10 रखनी है और हमने देखना है इसमें कितनी total pockets होंगी how many pockets are made हमें कितनी pockets बनानी होंगी जिसमें 10 10 करके 60 pencils हम complete कर लेंगे इसमें हम क्या करेंगे 60 को भड़ी जो है रखम उसको हम अंदर लिखेंगे 10 को हम बाहि लिखेंगे और फिर भड़ी को छोटी बार तक्सीम करेंगे 10 का table हम पढ़ेंगे जहां तक 60 आ जाए 10 1 is 10 10 2s are 20 10 3s are 30 10 4s are 40 10 5s are 50 10 6s are 60 10 का table हमने कहां तक पढ़ा तो हमारा question complete हो गया 6 तक 10 का हमने 6 तक पढ़ा तो 60 आया हमारा actually answer क्या है 6 हम कितनी pockets बनाएंगे तो 60 pencil complete हो जाएंगी 6 pockets में हम 10 10 pencils अगर रखेंगे तो हमारी 60 pencils complete हो जाएंगी तो students ऐसे ही आपने questions C, D and E करना है ये questions आपका homework है इसको आपने अच्छे से understand करना है और इसको solve करने की कोशिश करनी है थैंक यू